So hello friends, welcome to mastermind vlogs official. तो भाई आज हम आपके लिए लेके आ गए हैं एक एक सौ दस सीसी की बाइक, जैसे कि आप देख पा रही है बजाज की सिटी एक सौ दस एक्स। तो आज इस गाड़ी के बारे में आपको पूरी जानकारी मिलेगी मेरे वीडियो में, और उससे पहले मैं इसके बारे में थोड़ा सा आपको बताना चाहता हूँ। कुछ लोगों को तो पता होगा, लेकिन लेकिन जिन लोगों को नहीं पता है मैं उनके लिए बता दूं कि बजाज पहले अपनी जो है बॉक्सर सिटी एटी करके जो है गाड़ी लॉन्च की थी। अगर आपको पता है, याद है तो सही है, अगर याद नहीं है तो वो लोग देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर। ये बजाज की बॉक्सर जो कि काफ़ी चली थी मार्केट में, और इसके माइलेज की वजह से जो गाड़ी काफ़ी ज़्यादा चली थी। तभी कंपनी जो है नाइन्टी का माइलेज क्लेम करी थी उस गाड़ी में, और काफ़ी बल्कि भी लग रहा था तभी। तो भाई इसी हिसाब से अगर मैं देखा जाए तो ये जो गाड़ी है बजाज की सिटी वन टेन एक्स, तो कहीं ना कहीं आपको वो चीज़ यहाँ पे भी देखने को मिलेगी। लेकिन ये गाड़ी काफ़ी ज़्यादा स्लिम ट्रिम कर दी गई है। जैसे कि यहाँ पे फ्रंट में जैसे कि देख पा रहे हैं राउंड शेप की हेडलाइट आपको देखने को मिलेगी, वो भी हेलोजन में। और जो हेडलाइट प्रोटेक्टर है ये गाड़ी के साथ ही आपको यहाँ पे मिलेगा, ठीक है ना, जैसे कि देख पा रहे हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें इस गाड़ी में मिल जाती है, टाइम के हिसाब से बहुत कुछ अपग्रेड किया गया है इस गाड़ी में। तो भाई इसके प्राइसिंग के बारे में आपको पहले बता दूं, इसका इसका जो एक्सशोरूम प्राइस आ जाता है वो आ जाता है sixty four thousand eight hundred rupees, और ऑन रोड जो प्राइस है वो आ जाता है सेवेंटी फाइव थाउजेंड का। बाकी सिटी टू सिटी थोड़ा बहुत डिफर कर सकता है इसके ऑन रोड प्राइसिंग में। आप देख लीजिएगा अपने नियरेस्ट शोरूम में कितना क्या प्राइस है। तो भाई आज बात करेंगे इस बाइक के बारे में। जैसे कि मैंने आपको बताया है, जो है इसका हेडलाइट का सेक्शन राउंड शेप में आपको मिल जाता है, हेलोजन में देखने को मिलेगी। उसके बाद आपको यहाँ पे जो प्रोटेक्टर दिया गया है हेडलाइट के ऊपर देख सकते हैं। और भाई यहाँ पे आपको एल ई डी की डी आर एल आपको मिल जाती है, ठीक है, इसके वाइजर के ऊपर। तो ये रहा भाई इसका एल ई डी का डी आर एल, जिसके आप देख पा रहे हैं, ठीक है ना। बात करते हैं इसके इंडिकेटर की। ये रहा इसका इंडिकेटर जो कि आपको हेलोजन मिल रहा है। डेफिनेटली भाई अगर सेवेंटी फाइव थाउजेंड की गाड़ी है तो यहाँ पे आपको एल ई डी तो नहीं मिलने वाली है सिवाय डी आर एल की। तो इस गाड़ी में आपको डी आर एल मिल जाता है, और यहाँ पे इसका नंबर प्लेट आप लगा सकते हैं। तो भाई कलर भी देख लीजिए, ये जो गाड़ी है, I mean जो बाइक है, ये ब्लैक एंड रेड कलर में है, फायर रेड कलर में ग्राफिक्स वगैरह आप देख सकते हैं यहाँ पे टैंक के ऊपर, साइड में भी। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हंड्रेड टेन एक्स लिखा आपको मिल जाता है। तो अगर देखा जाए तो यहाँ पे तीन कलर का जो है यूज किया गया है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि रेड एंड ब्लैक कलर में, उसके साथ आपको यहाँ पे सैटिन सिल्वर कलर भी मिल जाता है, हल्का फुल्का देख सकते हैं ग्राफिक्स। और भाई टैंक पैड भी आपको यहाँ पे दिया गया है, साइड टैंक पैड, ठीक है। तो भाई ये होगी साइड प्रोफाइल गाड़ी की, काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत नज़र आती है इसके कलर के वजह से। और अपर पार्ट में आपको रेड एंड ब्लैक मिल जाता है। नीचे के जो यहाँ पे पार्ट देख रहे हैं ना पूरा, ये पूरा कंप्लीटली आपको जो है ब्लैक कलर आपको दिया गया है। तो देखने से काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगती है आती है। अभी बात करते हैं बाकी फीचर्स की। तो भाई स्टार्ट करते हैं, जैसे कि टायर से स्टार्ट करते हैं यहाँ से। तो भाई यहाँ पे आपको मिल जाता है ट्यूबलेस टायर। जी हाँ दोस्तों, आपको यहाँ पे जो है एम आर एफ की आपको टायर ऑफर की जाती है, जिसका साइज है टू पॉइंट सेवन फाइव और सत्रह इंच का आपको यहाँ पे ऑलो देखने को मिलेगी इस बाइक में। फ्रंट की मैं टायर की बात कर रहा हूँ। और सस्पेंशन जैसे देख पा रहे हैं यहाँ पे आपको गेटअप कवर मिल जाते हैं भाई, जैसे कि गाड़ी थोड़ी सी बल्कि लगे। और फ्रंट की सस्पेंशन अगर मैं बात करूँ तो फ्रंट में आपको मिल जाता है हाइड्रोलिक के टेलीस्कोपिक सस्पेंशन। अभी पीछे की बात कर लेते हैं भाई। तो भाई ये रहा इसका पीछे का टायर। तो पीछे का जो टायर का साइज है वो आ जाता है थ्री पॉइंट जीरो और सेवनटीन इंच का आपको यहाँ पे ऑलो देखने को मिलेगी। जैसे कि देख पा रहे हैं ये सस्पेंशन आपको मिल जाता है एस ओ एस की सस्पेंशन विथ नाइट्रोक्स कैनिस्टर, जो कि काफ़ी अच्छा आपको जो है राइडिंग प्रोवाइड करके देगी। काफ़ी कंफर्टेबल राइड आपको यहाँ पे मिलने वाली है इस बाइक में। अभी बात करते हैं इसके इंजन की। तो भाई ये रहा इसका इंजन। तो दोस्तों इंजन में एक खास बात है कि इस गाड़ी गाड़ी का जो ये गाड़ी जो हंड्रेड टेन एक्स है, यानी कि आपको हंड्रेड टेन सी सी की इंजन मिलनी चाहिए, लेकिन इस बाइक में आपको मिल जाता है हंड्रेड फिफ्टीन सी सी की इंजन, जो कि पाँच सी सी ज़्यादा मिलेगी आपको इस बाइक में। आपको मिल जाता है eight point six P S की पावर और nine point eight N M का इसमें टॉर्क मिलेगा। तो भाई जो पावर है उससे ज़्यादा आपको इस बाइक में टॉर्क मिल रहा है, वो बजाज की सबसे खास बात है। अगर आप बजाज की बाइक चलाए होंगे तो डेफिनेटली इसका जो पिकअप है, इनिशियल पिकअप है, उसके बारे में आपको ज़रूर पता होगा कि काफ़ी अच्छा आपको यहाँ पे मिल जाता है पिकअप। के साथ आपको इस बाइक में चार गियर मिल जाते हैं। बाकी ये रहा D T S I twin spark engine आपको इसमें लगा हुआ है। बाकी पीछे की अगर मैं बात करूँ, आपको यहाँ पे पीछे में जैसे देख पा रहे हैं यहाँ पे आई शेप की टेललाइट देखने को मिलेगी, आपको हेलोजन में दिया गया है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि बॉक्सर जैसे कि आ रही थी या पहले जो बाइक आ रही थी उसी हिसाब से आपको यहाँ पे सेम, अगर आप बाइक को देखे होंगे पीछे से भी तो उसमें भी उसी टाइप का टेललाइट दिया जाता है और वो चीज़ आपको यहाँ पे भी मिल जाता है बजाज की सिटी हंड्रेड टेन एक्स में, ठीक है ना। तो जैसे कि देख पा रहे हैं ये रहा इसका टेल लाइट इंडिकेटर हेलोजन में, ये रहा इसका रिफ्लेक्टर। ओके, बाकी बाकी अगर इसके लेफ्ट साइड की बात करो तो आपको यहाँ पे मिल जाता है साड़ी गार्ड, और ये रहा ladies foot rest, pillion foot rest, rider foot rest, और ये रहा इसका गियर पेडल। जैसे पता है कि इस बाइक में आपको चार गियर मिल जाते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे देख पा रहे हैं कि गियर कैसे क्या डालेंगे, यहाँ पे इसका जो इंस्ट्रक्शन आपको मिल जाता है साइड में। ओके, तो भाई अभी इसके एसेसरी की बात कर लो, क्या क्या एसेसरीज इस बाइक में लगा हुआ है। तो भाई देख लीजिए ये जो है आ, ये जो फुट रेस्ट आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ना भाई, ये आज एसेसरीज इस बाइक में लगा हुआ है। अगर आप इसको लगाना चाहते हैं तो इसका जो एक्स्ट्रा आपको पैसे देने पड़ेंगे। और एक चीज़ मैं आपको दिखा दूं, ये जो लेग गार्ड है यहाँ पे, ये भी आज एसेसरीज इस बाइक में लगा हुआ है। साथ में यहाँ पे ग्रिपिंग भी आपको मिल जाता है। और जो मिरर यहाँ पे देख रहे हैं ये भी आज एसेसरीज इस बाइक में लगा हुआ है, ठीक है ना। तो अगर इन तीनों चीज़ों को आप लगाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको थोड़े से ज़्यादा पैसे देने पड़ेंगे।
बाकी जो सबसे अच्छा मुझे लगा इस बाइक में वो है ये वाला पार्ट। भाई जैसे कि देखने से लगता है कि बाइक जो है टूरिंग के लिए बनाई गई, लेकिन वो चीज़ नहीं है। यहाँ पे जो लोड डाल सकते हैं, यानी कि आप अपना जो लगेज वगैरह भी टाइट कर सकते हैं। जैसे कि कमर्शियल यूज के लिए गाड़ी को यूज करते हैं ना भाई, वही चीज़ आपको यहाँ पे भी मिल जाएगा। अगर आप अपने गाड़ी में I mean bike में सामान कुछ ला सामान कुछ लाद के लेके जाना चाहते हैं तो उसका ऑप्शन भी आपको मिलेगा। काफ़ी हैवी लोड के लिए ये बनाई गई है, इसलिए इसमें टॉर्क भी ज़्यादा मिलता है। तो जैसे कि देख पा रहे हैं भाई, ये वाला पोर्शन आपको यहाँ पे दिया जा रहा है। यहाँ पे भी एक ग्रैब हैंड पैडिंग आपको मिल जाता है, जैसे कि देख पा रहे हैं। ओके, बाकी अभी बात करते हैं इसके क्लस्टर की। जैसे कि भाई यहाँ पे डुअल डायल दिया गया है इस बाइक में। भाई ये रहा इसका की, काफ़ी हल्की फुल्की आपको की मिल जाती है भाई, प्राइस के हिसाब से तो सही है। इंसर्ट करते हैं तो आपको यहाँ पे ऐसा कुछ देखने को मिलेगा इसका क्लस्टर। तो दो डायल आपको मिल रहा है, सब कुछ यहाँ पे एनालॉग में दिया गया, स्पीडोमीटर, ऑडोमीटर, फ्यूल गेज। जैसे कि ये बजाज की सिटी हंड्रेड टेन एक्स है तो यहाँ पे ज़्यादा कुछ जो है आ, इसके डायल में देखने को नहीं मिलेगा, इतना ही आपको देखने को मिला इसके दोनों डायलों में। और लेफ्ट हैंड साइड में आपको यहाँ पे मिल जाता है, जैसे कि देख पा रहे हैं भाई, ये है पास लाइट का स्विच, ये रहा इसका लाइट, ये रहा इसका इंडिकेटर और ये रहा इसका हॉर्न का स्विच, ठीक है ना। तो इसका हॉर्न का तो इसका हॉर्न का साउंड सुन लेते हैं एक बार। तो ऐसा कुछ आपको हॉर्न सुनने को मिलेगा। और और राइट हैंड साइड में आपको मिल जाता है, यहाँ पे इसका लाइट का स्विच दिया गया है और ये रहा इसका सेल्फ का स्विच। भाई इस बाइक में आपको सेल्फ भी मिल रहा है, उसके साथ आपको किक का ऑप्शन भी मिलेगा। ये रहा इसका किक का ऑप्शन। और यहाँ पे भी आपको रोड मिल जाता है, कनेक्टिंग रोड, जैसे देख पा रहे हैं। ये भी जो है ग्रैब I mean soft, यहाँ पे आपको ग्रैब पैडिंग के साथ आपको मिल जाता है। तो, तो आपको यहाँ पे मिल जाता है टेन पॉइंट फाइव लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी है इस बाइक में, तो काफ़ी सही है भाई, इतना तो होना ही चाहिए। जैसे कि बाइक काफ़ी ज़्यादा बड़ी भी नहीं है, हंड्रेड टेन एक्स है, यानी कि हंड्रेड फिफ्टी सी सी की बाइक है। और तो उसी हिसाब से यहाँ पे फ्यूल टैंक भी काफ़ी ठीक ठाक ही आपको मिल जाता है। सीट की अगर मैं बात करूँ तो आपको यहाँ पे काफ़ी कंफर्ट सीट मिला, काफ़ी चौड़े सीट आपको मिला, जैसे देख पा रहे हैं भाई। तो पिलियन सीट भी काफ़ी चौड़े हैं और जो इसका जो राइडर सीट है थोड़ा सा नैरो मिलेगा, लेकिन यहाँ पे जो कंफर्टेबल जो आपको लेवल मिलने वाले वो काफ़ी अच्छी मिलने वाली है। ये वाला पोर्शन काफ़ी आपको वाइड आपको मिलने वाला है, ठीक है ना। बाकी मैं सुनते हैं इस बाइक का एग्जॉस्ट का साउंड।
तो भाई no doubtly B S six compliant engine है, तो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ साउंड आपको यहाँ देखने को मिलेगा। और ये रहा इसका एग्जॉस्ट, जैसे कि आप देख पा रहे हैं इसका जो मफलर है वो आपको सैटिन सिल्वर कलर में आपको मिल रहा है, इसका जो मफलर है। बाकी एग्जॉस्ट आपको ब्लैक कलर में दिया गया, ठीक है ना। जो कलर कॉम्बिनेशन आप देख पा रहे हैं गाड़ी में काफ़ी अच्छा रखा गया है, एक एट्रैक्टिव लुक दे रही है। अगर रोड के ऊपर चलेगी तो भाई गाड़ी काफ़ी जो दूर से भी नजर आ जाती है कि हाँ भाई एक आर एक कलरफुल बाइक जैसे कि देख पा रहे हैं। तो यही सारा जो है चीज़ था इस बाइक को लेके। और जैसे मैंने इसका प्राइस बताया आपको सेवेंटी फाइव थाउजेंड आ जाता है इसका ऑन रोड प्राइस। उसी हिसाब से बाइक में जितना जो फीचर दिया गया है तो वो फुल्ली जस्टिफाइड है। के हिसाब से अगर आप एक कमर्शियल यूज भी करना चाहते हैं बाइक को, जैसे कि मैंने आपको दिखाया कि बाइक में आप हैवी लोड भी आप लेके जा सकते हैं, जैसे कि सामान वगैरह लोग कुछ जैसे टाइट करके लेते हैं पीछे में साइड में हो गया, तो उसी हिसाब से भी बाइक आप आराम से ले जा सकते हैं। फैमिली यूज है, आप कमर्शियल यूज़ के लिए भी आप यूज़ कर सकते हैं, कोई भी इशू नहीं आएगा। पिकअप का भी अच्छा मिल जाता है नो डाउटली। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो इस हंड्रेड टेन एक्स के बारे में, C T hundred ten X के बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलता है वीडियो में, धन्यवाद।